Hello everyone, you're watching food, fitness and fun and this is dietitian Manju Malik तो आज हम बात करेंगे cinnamon यानी दाल चीनी के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले ठोटी से information मेरा recipe channel जो है वो live हो गया है मैंने उस पर recipe share करना शुरू कर दिया अगर आपने अभी तक उसे subscribe नहीं किया है तो go and do subscribe to that channel channel का नाम है Fit Food Flavors जहां आपको रोज from Monday to Friday healthy recipes मिलेंगी साथी मेरी website भी live हो गई है जहां पर ही सारे information आपको English में मिलें कि if you want this information in English you can go to my website and you can find all the information in English in text form cinnamon एक ऐसा sweet, mild, fragrance वाला spice है जो आपकी mood को भी enhance करता है लेकिन cinnamon का अपने kitchen में इस्तिमाल करते वाक्त हम कई ऐसी गलतियां करते हैं जिसके बार में शायद हमें ही नहीं पता और उसकी वज़े से इसके health benefits को enjoy करने के बदले इसके side effects का शिकार बन सकते हैं हम तो आज मैं बात करूंगी कौन सी ऐसी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है जब आप cinnamon को इस्तिमाल करें weight loss के लिए या फिर इसके बाकी health benefits के लिए सबसे important चीज़ है किस तरह की आप डालचीनी का इस्तिमाल कर रहे हैं बहुत सारी varieties की cinnamon market में available हैं लेकिन इन्हें दो categories में divide किया जाता है एक होता है cassia और एक salon salon cinnamon जो है उसे श्रिलंका गई थी तो ये वीडियो में shoot करके लाई थी मुझे बहुत शौक है herbal gardens में जाने का तो I wanted to see कि किस तरह बनती है basically पेड होता है उसकी चाल को उसे निकालते हैं इस तरह फिर ये dry होने के बाद रोल हो जाती है तो ये होती है salon cinnamon जो cassia cinnamon होती है वो basically मोटी होती है dark color की होती है cassia cinnamon जो होती है उसके अंदर एक toxic element होता है जो होता है comorin comorin एक ऐसा toxic element जो cassia में भारी बात्र में पाया जाता है और अगर इसका ज़ादा इस्तमाल किया जाया तो ये आपके liver को खराब कर सकता है आपके liver पे इसके side effects हो सकते है cassia के अंदर ये 1% से 5% तक पाया जाता है वहीं अगर हम salon cinnamon की बात करें तो 0.004% यानि बहुत थोड़ी मातरा में पाया जाता है salon cinnamon जो होता है उसका taste बहुत mild होता है हलका हलका मीठा taste होता है वहीं जो cassia होता है cassia का taste sharp होता है और इसका taste थोड़ा थोड़ा spicy होता है जो हमारे supermarkets में पाया जाती है cinnamon वो होती है cassia, salon cinnamon, शिर्फ शिरलंका और कुछ और जंगे पाया जाती है तो ये महंगी होती है cassia जो होती है वो चाइना में, यहाँ तकी इंडिया में जो पाय जाती है केरला में वो भी cassia cinnamon होती है एक बार पहले ही में इसके बारे में शॉर्ट में आपसे बात कर चुकी हूँ एक पुराने वीडियो में अगर आप actually इसके health benefits enjoy करना चाहते हैं और चाहते हैं कि इसके कोई भी side effect आप पे ना हो तो आप salon cinnamon का इस्तमाल करें even for weight loss तो ये था पहला advice cinnamon जो होता है उसके अंदे बहुत सारे health benefits होते हैं antioxidants बहुत जादा होते हैं लेकिन जब आप इसको over cook करते हो हमेशा cinnamon को ऊपर से या फिर बिल्कुल आखरी में जब आप cook कर रहे हो तब use करें इवन जब आप इसका पानी बनाकर या tea बनाकर पी रहे हैं तो उसको boil नहीं करना है बहुत जादा उसके सारे जो nutrients हैं जो element हैं जो plant के important compounds हैं flavonides हैं वो सब destroy हो जाएंगे इस बात का भी आपको ध्यान रखना है आप उसको overnight water के अंदर infuse कर सकते हैं या फिर आप उसको normal lukewarm water के इंदर रखकर थोड़ी दिर छोट सकते हैं तो उस तरह का आपको पानी पिना है या फिर जब बिल्कुल आप gas बन करने पानी का तब add करें cooking में भी आपने देखा होगा कि उपर sprinkling के लिए जादा इस्तवाल किया जाता है इसे अगली जो important चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना है वो ये कि हमेशा cinnamon की sticks खरीदे never buy cinnamon powder क्योंकि अगर आप salon cinnamon भी खरीद रहे हैं तो बहुत सारी ऐसे news आई थे कि उसमें kassia का powder mix किया जाता है और उसे salon क्या के बेचा जाता है उसके अलावा all भी ऐसे adulteration है किया जाता है ऐसी मिलावत इसके अंदर की जाते है कुछ ऐसा है जो आपके लिए बहुत हानिकारक हो सकता है तो अगर आप pure cinnamon consume करना चाहते हैं तो उसे आप stick की form में खरीदे एक अच्छा grinder खरीदे आप ताकि उसको तोड़ तोड़ के आप घर के अंदर ही उसका powder बनाएं और बिल्कुल महीम powder आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि इस रिच इन वॉलेटाइल ओइल इसके अंदर oil होता है तो थोड़ा दरदरा powder ही बनेगा इसलिए जब आप cinnamon को water में mix करते हैं तो बहुत अच्छी तरह वो घुलता नहीं है because of the oil element which is present in cinnamon उसके बाद जब आप इसे stick के form में खरीदे तो जितनी quantity आपको चाहिए बहुत थोड़ी-थोड़ी मातरा में आप इसे पीसे अगर आप बहुत भारी मातरा में या बहुत large amount में इसको ground form में रखेंगे तब भी इसके जो nutrients हैं वो reduce हो जाएंगे इसकी जो shelf life होती है powder की वो बहुत कम होती है और market में जो cinnamon powder मिलता है उसकी shelf life बहुत ज़ादा बताई जाती है तो that means always you skin the preservative भी होता होगा and कोई भी ऐसे herbs and spice होता है अगर powdered form में है तो उसकी shelf life बहुत कम होती है तो उसका भी आपको ध्यान रखना है अगर आप इसकी पूरे benefits चाहते हैं उसकी पूरे nutrients को चाहते हैं तो इसको थोड़ी-थोड़ी मातरा में ही piece कर रखें आपकी body इसे used to ना हो जाएं और दूसरा चीज अगें आपकी liver पे इसके जादा कुछ side effects ना हो तो आपको break देना बहुत जरूरी है एक आप लगाता देड़ महीने के बाद इसे break देकर दुबारा इस्तिबाल करेंगे तो आपके लिए जादा healthy रहेगा quantity की बात करूँ तो अगर आप कासिया इस्तमाल कर रहे हैं तो उसकी quantity बहुत कम मातरा में use करनी चाहिए आप 1-2 teaspoon on a daily basis consume कर सकते हैं इसको अगर लेनी की बात करूँ तो best time है before meal इसके अंदर जो properties होती हैं वो diabetes लोगों के लिए sugar level को control करने में help करता है इवन PCOS, PCOD के लिए भी ये ज़ादा useful इसलिए है विकरज ये insulin level को regulate करने में help करता है तो इसका best consumption के लिए आप इसे before meal ले सकते हैं या फिर in between meal ले सकते हैं next is people who are on diabetic medication या फिर अगर आप heart disease के लिए कोई medication ले रहे हैं तो उसकी medication के साथ cinnamon interfere कर सकता है तो अपने physician से या doctor से consult करने के बाद ही से ले और इसके timing को भी उनी से consult करें which is very important या फिर किसी liver के disease के लिए आप medicine ले रहे हैं और तब आप cinnamon water या cinnamon को consume करना चाहते हैं बहुत लोगों को इससे allergy भी होती है तो इससे allergy का ध्यान रखे अगर आपके mouth में soreness हो रही है gums में कोई problem हो रही है या फिर कुछ और आपको you have problem in your menses तो that means it's not suiting you अगर आपको suit नहीं कर रहा है तो लिनी की जरूरत नहीं है अगर आपको suit नहीं कर रहा है तो लिनी की जरूरत नहीं है अगर आप winters में इसका consumption 1 teaspoon कर रहे है तो summers में half या one fourth कर दीजिए क्योंकि इसका nature जो होता है वो भी warm होता है तो इसकी तासीर गरम होती है तो गर्मियों में आप इसका consumption कम कर सकते है या फिर गर्मियों की spice जैसे की fennel है mint है वो use कर सकते है बहुत लोगों ने cinnamon के बारे में मुझे question पूचे थे on my instagram इसलिए मुझे लगा कि मैं इस पर एक अलग से video बनाऊ I hope you like this information do share it with your friends and family members thanks for watching, stay healthy, stay fit and I'll be back very soon bye bye